बेस बेस युनिबसिटी मेरे देश में हो उच्चतम सिख्षा उनको मेरे देश में मिले और मेरे बच्चियों का उनके परिवार का पैसा बचे उसलिए मैं कहा दा अधनिय सभापती जी आने वाले पांच साल आप देख रहा कोई भी इंटरनेस्टल ठेल की कमपटिशन ऐसे नहीं होगी जुसमें भारत का जंडे हर जगा बढ़नत है मैं देखने वाला हूँ तेल जगत के अंदर दुनिया में भारत की युगा की शक्ति की पैचान दरने है आधनिय सभापती जी आने वाले पांच साल में भारत का पब्लिक ट्रांस्पोर्ट पूरी तरह ट्रांस्प्राम होने वाला है अगले पांच साल में गरीब और मिललकास को तेल और शांदार यात्रा की सुविधाई बहुत आसानी से मिलने वाली है देज मिलने वाली है पूरी ताकत से बहुता होने वाली है अगले पांच साल में देश बुलेट ट्रेन भी देखेगा और देश बंदे भारत ट्रेन का विस्तार भी देखाईगा अगले पांच साल में आतमा दिरबर भारत का भियान नई उचाहिपर होगा देश हर छेत्र में आत्म देवर होता नजर आएगा आदनिये सभवती की आने वाले पांच साल में मेडिन इन्या सेमी कंड़क्टर दुनिया में हमारी गुंज होगी इलेक्ट्रोनिक हर घूड में वो चीफ होगी जिसमें किसी न किसी भारतिय का पसीना होगा दुनिया के इलेक्ट्रोनिक बाजार में एक नई व्यति का सामर्त आने वाले पांच साल में देश देखेगा आदनिये सभवती आज देश लाखों कलोर रुपय का इंपोर्ट करता है अपनी उर्जा जरुतों के लिए हम जादा से जादा आत्मनिर भर बनने की दिशा में काम करेंगे और मुझे विश्वास है हम उर्जा जरुतों पर जो डिपेंडन्स ही है वो कम करने वे सभल होंगे इसे इतना ही नहीं अधरेनिये सभवती जी ग्रीन हाइडरोजन भ्यान हम दुनिया के बाजार को लालाइद करने की दिशा में आगे बढ़ रहे है हमारा ग्रीन हाइडरोजन उर्जा जरुतों को पूरा करने का सामर्त रहेगा इतनाल के दुनिया में हम तेजी से आगे बढ़ रहे है हम 20% का लक्ष प्राप्स करके हमारे लोगों को transportation में सस्ता मिले इसकी ववस्ता होगी आधनीय सभापती जी जब मैं 20% की बात करता हूँ उसका सीधा लाप मेरे देश के किसानों को होने वाला है देश के 1000 करこूर रूपिया खाद देते हैं कि कर्शी प्रदान देश तो कहते हैं लेकरा आज भी 1000 करोर लुपियो का खाने का तेल हमें बार से लाना पड़ रहा है हमारा देश के किसानों पर मुझे भरोसा है और मुझे पक्का विज़े जो नीतियों को लेकर हम चलते हैं एडिवल ओइल में मेरा देश बहुत एक आत्मत देरबर 5 साल में हो जाएगा और जो पैसा बचेगा मेरे देश के किसान की जेब में जाएगा जो आज देश के बाजार में जाता है आदनिय सभापती जी केमिकल की खेती के गानम हमारी दर्ती मा को बहुत पुक्षान हो रहा है आने वाले 5 साल में नेचनल फार्मिंग के तरब देश के किसानों को ले जाने में हम सफलता पुरोग आगे बढ़ेंगे एक नया जागुरुती का काम होगा हमारी जर्ती मा की फिस्वरक्षा होगी आदनिय सभापती जी नेचनल फार्मिंग बंडे से दुनिया के बाजार में भी हमारी उत्पादों की ताकत बढ़ने वाली है आदनिय सभापती जी UN के माद्दम से मैंने मिलेट का भ्यान चलाया स्री अन्नत के राते आज हमने उसकी पहचान दी है मैं वो दिन देर दूर नहीं देखता हूँ जब की आने वाले पांच साल में दुनिया के बाजार में सूपर फूड के रुप में मेरी गाउं के छोटे-छोटे किसाओं के तरह काजा हुआ मिलेट स्री अन्न दुनिया के बाजार में प्रतिष्णा होगी सूपर फूड की प्रतिष्णा होगी आदनिय सभापती जी ड्रोन खेतों में एक नईस किसानों की ताकत बन करके उखने वाला है पंदरा हजार ड्रोन दीदी का कार का मौल देनी हम लॉंच कर चुके हैं यह तो शुरुवात है आगे भहुत सफलता दिखती है आदनिय सभापती जी हम नैनो टेक्नोलोजी को अगरिकल्चर में लाने में प्रवगब तक सफल हुए है हमने नैनो युया में भहुत बड़ी सफलता पाई है नैनो डीएपी की दिशा में सफलता पाई है और आज एक बोरी बर खातर लेकर के खुमने वाला किसान एक बोटल के खातर से काम चला रहेगा आज एक सफापती की सहकारी के अक्षेत्र में हमने एक नई मिनिस्ट्री बना ही है उसके पीछे इरादा है एक सहकारीत्या का पुरा जना अंदोलत नई ताकत के साथ उपरे और 21 सदी की आवशक्ता को अनुसार उपरे उसको भ्यम और उसका सबसे बड़ा लाग हम दो लाग ब्रणारन का काम जो वह हाथ में लिया है जो पांच साल के भीतर भीतर वो पुरा हो जाएगा छोटा किसान को भी अपनी पैदार को रखनेगी जगा मिल जाएगी किसान तही करेगा किस भाव से बाजार में बेचना है नहीं बेचना है उसको जो बरबाद होने का डरता वो खतम हो जाएगा और किसान के आर्थिक ताकत भढ़ जाएगी पशू पालन और मशली पालन पक्का में कहता हूं नए रेकॉर्ड बनाने वाले आज हमारे आपशू की संग्या है लेकिन दूर्ट की उत्पादन का मैं हम इस स्थी जो बदल देंगे फीशा रहेंगे एक्सपोर्ट करने की दुनिया में हम बहुत बड़ी तेजी से विकास करेंगे ये भी मेरा प्रवाब इस्वास है हमने एप्पियों की जो रतना का प्रारम किया है हनुभो बहुत अच्छा है पांच साल के भीतर भीतर किसानों की एक नई संकड़म की शक्ति और क्रिशी उत्पादन में वैल्यू की ताकर ये लाब मेरे देश के किसानों का वश्वे मिलने वाला है आदर्य सभापती जी G20 की सभलता ने साप कर दिया है और दुनिया में कोविट के बाद जो खुलापन आया उस खुलापन का सब शबड़ा लाब हमने देखा है कि विश्व का ध्यान भारत की तरफ गया है और इसलिए एक बहुत बड़ा ख्षेत्र टूरिजम आने वाले दिनों में होने वाला है और जो सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला है आज विश्व के कई देशे जिसकी पूरी एकानोमी टूरिजम पर निवबर है भारत में भी बहुत से राज्यासे बन सकते हैं जो उनकी पूरी एकानोमी का सबसे बड़ा हिस्सा टूरिजम होगा और वो दिन दूर रही है जिन लितियों को लेकर हम चल रहे हैं भारत बहुत बड़ा टूरिज्ट डेस्टनेशन बने वाला है आदे दियस वापती जी जिसका हिसाब किताब पहले बहुत कम हुआ करता था जिसकी बाते सुड़कर के हमारी मजाक उड़ाई आती थी जब मैं डिजिटल इंडिया की चर्चा करता था जब मैं मैं फिंटेक की चर्चा करता था तो मैं जरा आउट अब बॉक के बाते कर रहा है एसा लोगों को लगता था आउटेटेट सोच वालों के लिए सामर्त का भाव था लेकिन मैं पुरा विश्वात से कहता हूँ आदारी सभापती जी आने वाले पांच बस डिजीटल एकनामी की दुनिया में भारत का डंका बेजने वाना आएगा। प्योग मेरा देश करेगा। आदेश सभापती जी स्पेस की दुनिया में भारत का नाम रोशन हो रहा है। हमारे विज्ञानिकों का पराकम नजर आना वाला और आने वाले पांच साल का जो कारकम है ना मैं आज उसको शब्दों में बयान ही करना चाहता हूँ. लेकिन विश्व को अचंबित करने की दिशा में हमारे विज्ञानिक स्पेस की दुनिया में भारत को ले जाएंगे यह मेरा पक्का विश्वास है आदर जी सहावा ग्रास्रूट लिवल की एकोनोमी में बहुत बड़ा बड़लाव दस करोड स्वयम सहाई ता जूतों में हमारी माताय बहने जिडियों और तीन करोड हमारी लगपती दीदी यह अपने आप में हमारे बेटियों के उतकर्षी काथा लिता आदर यह सहावादी नी ऐसे अनेग मित खेत्र है जिस खेत्र में मैं साब देख रहा हूँ आने वाले पांच हर साल धारत कभी हम सुना करते देख स्वनिम्यूग था मुझे वो दिन दूर नहीं दिते जब पांच साल में वो मजबुत नहीं आएगी और 2047 तक पहुंते पहुंते यह देश उस्वनिम्यूग को फिर से चीने लगएगा इसके लिए हम समर्वित भाव से हमारी हर सांस उस काम के लिए है हमारी हर पल उस काम के लिए है हमारी हर सोच उस काम के लिए समर्वित है उसी एक भावना के साथ हम चले हैं चल रहे हैं चलते रहेंगे और देश आगे बढ़ता रहेगा जीवन के हर खेत्र में नई उचायां नई नई ताकत प्राप्त होने वाली है और हर संक्रप को सिद्धी तक पहुँचाना यह हमारी कारिशली का हिस्सा है हादनी सभावती जी मैं फिर एक बार इस सदन में आप सबने जो विचार रखे उसके कान देश के सामने सत्य रखने का मुझे जो अवसर मिला और दंके की चोट पर सत्य रखने का अवसर मिला और सदन की पवित्रता के बीच रखने का अवसर मिला है सम्यधान की पूरी साक्षर रखने का अवसर मिला है मुझे विश्वास है कि देश जिनकी वारंटी खतम हो गई है उनकी बाते सुन नहीं सकता है जिसकी गारंटी की ताकत देखी है उसकी वजारों के भी विश्वास करते हैं तो फिर एक बार आदेरिया सभाबती जी आपका रुदे से आभार वेक्ते करता हूँ और आदेरिया राश्पती जी को मेरी तरब से उनके याख्यान के लिए आदर पुर्वग, अभिनंदर और आभार वेक्ते करते हुए है मैं मेरी वार्णी को विरान देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद